गुद मॉरिंग फ्रेंड्स, वेलकम तु माई हेर्थ लेक्षर ऑफ सेंट्रिफ्यूगल पंप्स आज का ये जो लेक्षर है, इसमें बेसिकली जो टॉपिक हम कंसिडर करने जा रहे हैं वो है हमारा सेंट्रिफ्यूगल पंप्स में हैट कैसे凌करेट किया जाता है तो अगर हमें कोई भी सिस्टम दिया जाए और आपसे बोल प्रेंगा आयताई की सिस्टम में है जाकरें करने तो वो कॉझसेक्ट मैं आज आपको क्लिर करने जा रहा हूँ यह interview point of view से बहुत important topic है because यह आप से हर एक interview में पूछा जाएगा आपको कोई भी set का diagram डॉख करके दे दिया जाएगा कि यहाँ पे आपका receiving tank रखा है यहाँ पे आपका main reservoir रखा है तो बताई आप head कैसे calculate करोगे event day to day working में भी यह topic काफी important हो जाता है so friends अगर आपको मेरे lectures अच्छे लगते हैं तो please मेरे channel को जरूर subscribe कीजिएगा और जितना ज़्यादा हो सकता है उतना ज़्यादा आपने friends से share कीजिए और like कीजिए so friends सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि मैंने क्या system consider किया हूँ है उसमें मैं कैसे head calculate करने वाला हूँ so friends यह देखिए यह मेरा एक reservoir है जिसमें इस level तक पानी भरा हुआ है अब मेरे pointer को थोड़ा ध्यान से देखिएगा यह मेरा centrifugal pump है इस pump की help से मेरे को इस reservoir से पानी को transfer करना है इस receiving tank में जो मेरा reservoir है यह reservoir मेरा atmospheric pressure पे है similarly जो मेरा receiving tank है वो भी मेरा atmospheric pressure पे है so friends मेरे को यह पर head calculate करना है तो ध्यान से देखिए अगर मेरे को किसी भी system के head calculate करना है तो उसका formula होता है h total is equal to hs hs होता है मेरा static head of the system plus hd hd होता है मेरा dynamic head of the system plus pressure at the receiving tank यहाँ पे यह है मेरा pressure at the receiving tank atmospheric pressure minus pressure at the reservoir यह pressure at the reservoir जो मेरा इस case में atmospheric pressure है so friends अगर मैं अपने case की बात करता हूँ तो मेरे case में pressure at the receiving tank minus pressure at the reservoir की value 0 होगी because मेरा receiving tank भी open to atmosphere है जहाँ atmospheric pressure लग रहा है और reservoir भी है मेरा वो भी open to atmosphere है तो इसलिए मेरा यह पूरा का पूरा difference है यह मेरा 0 हो जाता है but friends आपकी case में यह जो difference है हो सकता है यह आपके case में 0 ना हो हो सकता है यहाँ पे यह closed vessel हो और यहाँ पाच कीजी का pressure लग रहा हो और यहाँ पे atmospheric pressure लग रहा हो तो in that case यह value आपकी 0 नहीं होगी friends दुबारा सुनिए मेरे case में यह value 0 हो जाती है but अगर आपकी case में conditions दूसरी है तो हो सकता है यह value 0 ना हो so friends मेरे case के लिए यह जो formula बसता है h total is equal to h static plus h dynamic because आगे का यह जो पूरा का पूरा factor है यह पूरा factor मेरा 0 हो गया है so friends अब हम बात करते हैं static head की so friends सबसे पहले यह समझे है कि actual में static head होता क्या है माल लीजे यह मेरा एक reservoir है यहाँ पे मेरा एक centrifugal pump लगा हुआ है इस centrifugal pump की help से मेरे को इस receiver में material transfer करना है so friends reservoir के tank के level से receiving tank के level का जो vertical distance होता है ध्यान से देखे friends reservoir tank के level से जो भी मेरा receiving tank है उसके level का vertical distance की में बात कर रहा हूँ वो basically होता है static head अब आपके दिमाख में एक और question आएगा कि इस case में मेरा यह जो pump है यह vessel में नीचे से material जाल रहा है अगर यह material मान लीजे यहाँ कहीं से discharge कर रहा होता और vessel के उपर से in that case यह formula थोड़ा सा change हो जाएगा उस case में यह formula मेरा बनेगा reservoir tank के level से जो भी आपका receiving tank के उपर जो भी discharge line है उसका difference friends दुबारा सुनिए reservoir tank के level से receiving tank के level का vertical distance यह basically static head होता है अगर मेरी जो भी transferring की line है वो vessel में नीचे से आ रही है अगर मेरी यह line receiving tank में काफी उपर से आ रही होगी तो यह formula हो जाएगा reservoir tank का level minus discharge line जहां पे discharge कर रहा है वो level उसका difference और दोनों के बीच का vertical distance friends ध्यान दीजेगा खाली हमें vertical distance consider करना है और कुछ भी नहीं so friends इस definition को देखे static head is the physical distance in the elevation between the surface of reservoir and the point of discharge into the receiving tank oblique receiving tank का level जो भी ज़्यादा होगा वो value so friends h total मेरा calculate हो क्या आता है h static or h dynamic जैसा कि मैंने आपको पहले बताया because मेरा जो pressure difference था वो 0 हो गया था अब friends जो static head है वो basically यह जो reservoir tank आप देख रहे हैं जैसे जैसी से material transfer होता रहेगा reserve oil tank का level मेरा decrease होता चला जाएगा तो h static की दो values रहती है h minimum और h maximum h minimum की case में जहां पे भी मेरा discharge हो रहा है वो discharge का level minus reserve oil tank उस time पूरा भरा हुआ रहेगा तो minus reserve oil tank का top level और maximum value का बरहेगी discharge level minus reserve oil tank जब मेरा minimum भरा हुआ रहेगा so friends hope आपको static head का concept मैंने अच्छे से clear कर दिया होगा अब चलते हैं अपने next topic पे अब friends हम बात कर रहे है dynamic head की तो सबसे पहले तो ये समझे कि dynamic head जो है वो लगता कब है friends dynamic head किसी भी system में तब लगता है जब वहाँ पे liquid का movement होता है और ये basically खाली friction forces की वज़े से लगता है friends अब जभी भी कोई liquid एक जगे से दूसरी जगे मूफ करता है तो basically वो pipeline से मूफ करता है तो pipeline के surfaces से लगने वाला जो friction है वो friction उस पे लगेगा इसके बाद में friends हमारा आपका जो भी हमने रास्ते में valves यूज किये हैं pipelines में impeller आ रहा है इन सबसे लगने वाला जो भी pressure रहता है वो सारा का सारा basically head के टम से में जब हम calculate करते हैं तो वो हमारा dynamic head को contribute करता है friends दुबारा सुनिए आप यहाँ पे थोड़ा गौर से देखिए pressure head जो भी हमारा frictional losses की वज़े से pressure develop होता है वो basically हमारा होता है dynamic head जो भी हमारा frictional losses की वज़े से head develop होता है वो dynamic head होता है अब friends इस dynamic head को हम basically calculate कैसे करेंगे यह मैं आपको अपनी next slide में confirm करता हूँ friends यह देखिए dynamic head को हम define करते हैं hd से इसका formula होता है k into v square upon 2g जहाँ पर जो मेरा k होता है that is basically the loss coefficient v होता है pipe के अंदर आखिर velocity कितनी है जिससे liquid मेरा move कर रहा है इस velocity को generally हम consider कर लेते हैं calculations के लिए 1.3 से 1.5 meter per second इसको exact value कैसे calculate करना है यह मैं आपको अपने next lecture में example से confirm करूँगा g होता है friends मेरा acceleration due to gravity इसकी unit होती है meter per second square so friends यहाँ पर main चीज है k is the loss coefficient जिसकी value आपको पता नहीं है इस value को कैसे calculate करना है यह मैं आपको अपने next slide में confirm करने बाला हूँ so friends यह देखे loss coefficient k k basically होता है k of fittings plus k of pipe because में liquid मेरा एक pipe के थो move कर रहा है जिसमे कहीं पर मैंने elbows यूज किया कहीं पर valve यूज किया यह तरीक है की fittings यूज किया जिसकी बज़से losses होते है so friends k of fitting की value आप directly google पर search करेंगे तो अलग अलग तरीके की fittings के लिए यह k की value क्या रहती है वो आप directly calculate कर सकते है light ball valve के लिए यह value 0.05 है gate valve के लिए 0.13 है plug valve के लिए 0.29 है तो यह values आपको ready match values आपको google पे easily available है आप वहाँ से यह value उठा के directly k fitting की value रख सकते है अब friends k of pipe की value आप कैसे calculate करेंगे k of pipe की value calculate करने का तरीका है k is equal to f into l by d f basically होता है friction coefficient यह basically depend करता है की liquid आपका किस तरीके pipe से move कर रहा है pipe का MOC कितना है उसके उपर roughness कितनी है इसको कैसे calculate करना यह basically है आपको google पे easily available है यह values friction coefficient के आप google से directly भी values उठा सकते है otherwise अगर आपको अपने system से specific काफी जादा specific way में आपको calculate करना है तो वो मैं आपको I think अब आपको यह समझ में आगया होगा कि k जो है यह आप easily calculate कर सकते है k की value होती है is equal to k of fitting plus k of pipe so friends अब finally hat का जो पूरा formula था वो मैं आपको एक बार में समझाता हूं h total is equal to static hat plus dynamic hat plus pressure losses between receiving and the reservoir यह मैंने आपको पहले confirm कर दिया कि मेरे case में यह दोनों की दोनों value same थी atmospheric थी इसलिए पैसर at receiving minus पैसर at reservoir मेरा same होने के वज़े से zero हो गया था at static मैंने आपको calculate करना बताई दिया कि यह basically वो होता है कि आपका जो भी reservoir tank है और जो भी आपका receiving tank है उनके बीच में water के levels के बीच में जो भी vertical distance होता है वो basically static head होता है और friends dynamic head मैंने आपको confirm किया कि dynamic head जो भी होता है वो basically जो भी भी liquid आपका pipes के थो move करता है तो वो pipes और जो भी आपने various तरीके कि उसमें fittings use की होती है like elbows valves उन्ने होने losses की वाज़े से जो loss होता है वो dynamic loss होता है और friends dynamic loss को calculate करने के लिए मैंने आपको formula पहले बताया था मैं फिर repeat कर रहा हूं is equal to k of pipe यह कैसे calculate करना है मैंने आपको last slide में बताया है कि होता है basically f into l by d f होता है friction coefficient जिसकी value आपको easy google पे available है length of pipe आपको पता रहता है d diameter of pipe वो भी आपको पता रहता है k of fitting यह जो भी आपने fittings use किया होना है उसके हिसाब से यह value आपको easily google पे मिल जाएगी v velocity of the pipe जो मैंने आपको बताया है 1.3 से 1.5 आप consider कर सकते हो otherwise exact values कैसे calculate करनी है वो मैं आपको next lecture में अच्छे से confirm करूंगा g excellency due to gravity so friends I think अब आपको यह बिल्कुल clear हो गया होगा कि कोई भी system आपको basically दिया जाता है तो उसमें total head होता है static head plus dynamic head plus pressure differences between the receiving and the reservoir tank so friends hope आज मैंने आपका concept head related clear कर दिया होगा और next lecture में मैं आपको example के थो और deep में समझाऊंगा कि basically head कैसे calculate किया जाता है friends अगर आपको मेरा lecture आज का अच्छा लगा हो चैनल को subscribe, like और share जरूर कीजिएगा और friends next topic में हम centrifugal pump में height कैसे calculate करते हैं उसके example के साथ में हम दुबारा मिलते हैं till then goodbye have a nice day